Hello friends, how are you? आजगा हमारा टापिक है वेपल्स वेपल्स क्या होता है? आगे देखते हैं A single isolated disturbance traveling through a medium is called a वेपल्स एक single isolated माना अकेला माना अकेला disturbance जो किसी medium में से travel करता है तो हम उसको वेपल्स बोलते हैं इसको कैसे generate किया जाता है? यानि ये कैसे बनता है? Consider two person holding opposite ends of a row आप suppose करो कि ये दो आदमी हैं जो इस रस्ची को दोनों तरफ से stretch करके खड़े हैं Suddenly क्या होता है? कि एक person एक end से इसको एक जर्क देता है जर्क का मतलब है कि जटका देता है जिसकी वज़ा से इसके अंदर एक hump पैदा होता है आप देख रहे हैं कि इस रस्ची के अंदर एक hump पैदा हो रहा है इसको हम hump भी बोलते हैं और कभी कभी इसको bump भी बोला जाता है यह फिर जब पैदा होता है तो यह along the rope ट्रेवल करके दूसरे आदमी की रफ जाता है जैसे के आप इसमें देख रहे हो इस hump को ही हम वेपल्स बोलते हैं जो सिंगल जर्क में से पैदा हुआ है इसी को हम वेपल्स बोलते हैं जब यह hump दूसरे आदमी तक पहुँचता है तो आप नोट करोगे कि उसके हाथ को लिफ्ट कर देता है अगर यह पर कोई particle होता तो वो लिफ्ट हो जाता यह पर particle नहीं है तो आदमी का hand है तो लिफ्ट हो गया इसमें से क्या जाहर हुआ इस में से ये जाहर हुआ कि इस wave के अंदर इस hump के अंदर या इस pulse के अंदर energy थी जो आगे transfer हुई और उसके हाथ को उसने lift कर दिया तो therefore we say that waves are carriers of energy तो waves जो है energy और momentum को carry करती है ठीक हो गया अच्छा अब हमने देखना है कि ये जो hump होता है या ये जो wave pulse होता है ये अपना shape retain सिर्फ तब करता है यानि ये इस रसी के अंदर जो hump पैदा हुआ है इसका shape बरकरार सिर्फ तब होगा जब there are no frictional losses इस रसी के अंदर या इसी string के अंदर कोई friction वगेरा नहीं है कोई हवा वगेरा नहीं चल रही किसी किसम के भी कोई losses नहीं है ठीक है और दूसरी point the height of the wave is not so large as to affect the tension in the string इसकी height bump की इतनी height ज्यादा नहीं होनी चाहिए कि इस रसी के अंदर जो tension है उस पर असर अंदास हो वेपल्स तब अपना shape retain करता है जब frictional losses भी ना हो और height इतनी ज्यादा ना हो कि रसी के अंदर tension पर असर अंदास हो तो I hope कि आप समझ गए हो बिल्कुल simple है what is वेपल्स अब थोड़ा आगे चलते हैं और देखते हैं periodic waves क्या होती है अभी हमने देखा कि single jerk जो है जब हम single jerk कि इसी रसी वगेरा को देते हैं तो उसके अंदर सिरफ वेपल्स पैदा होता है वो periodic waves पैदा नहीं कर सकता तो periodic waves का पैदा होती है जब continuous regular और rhythmic disturbances हो अगर हम किसी medium के अंदर continuously regular intervals पर और एक rhythm के साथ disturbances पैदा करें तो AC vibrations में जो waves बनेंगी हम उसको periodic waves बोलते हैं for example spring block system जो होता है वो एक periodic waves बनाता है यह example पंजाब टेक्स में लिखा हुआ है तो spring block system जो है यह periodic vibrations करता है इसके इलावा cosine wave जो होती है यह भी periodic wave है और sine wave भी periodic wave है ठीक हो गया तो periodic waves में और wave pulse में क्या फरक है कि single jerk जो है वो क्या पैदा करता है वो पदा करता है wave pulse और continuous regular और rhythmic disturbances जो हैं वो क्या पैदा करते हैं वो periodic waves पैदा करते हैं और इसके examples भी आपने देखे अच्छे वटा हमको यह तो पता है कि wave जो है वो energy और momentum को transfer करती है तो क्या wave meter को भी transfer करती है meter का मतलब यह mass को transfer करती है तो answer है नहीं wave do not transport meter ऐसा क्यों होता है आई यह हम एक example के जरिये समझते हैं जब हम किसी पांड के अंदर जिसके अंदर पानी खड़ा होता है इसको हम क्या बोलते है still water उसके अंदर हम एक पत्थर यह people गिराएं तो क्या होता है उसके अंदर disturbance पैदा होते हैं और उस disturbance की होजा से उस पानी के अंदर ripples पैदा होती है यह गोल गोल जो circular आपको waves नजर आ रही है इसको हम ripples बोलते हैं अगर आप कभी गोर से आपने कभी देखा हो इतफाक हुआ हो कि इसके उपर कोई पत्ता हो और उस पत्ते की motion को कभी आपने गोर से observe किया हो तो आप देखोगे कि यह जो पत्ता है यह sideways move करता रहता है और up down भी motion करता रहता है पर it does not goes any net displacement यह कोई net displacement नहीं करता बाहर की तरफ नहीं जाता ठीक है इसा क्यूं होता है कि यह जो ripples हैं यह waves हैं यह तो बाहर जा रही हैं लेकिन इनके साथ पानी बाहर नहीं जा रहा पत्ता पानी के उपर है पत्ता भी बाहर चला जाता तो ripples के साथ पानी बाहर नहीं जाता अगर पानी बाहर जाता तो हम फिर बोलते कि मेटर भी बाहर जाता है जो water है वो disturbance के साथ carry नहीं होता इसी वजह से पत्ता भी net displacement cover नहीं करता चलें इसको हम एक और example के जरीए समझत हैं यह आप एक transfers wave देख रहे हो और यहां पर एक particle है अगर आप जरा गोर ना करें तो आपको ऐसे लगेगा किसे यह particle आगे पिछे जा रहा है पर अगर आप गोर से देखें तो note करें यह particle तो same line पर ही उपर नीचे हो रहा है wave आगे जा रही है wave का मतले पर disturbance आगे जा रहा ह है पर particle तो उसी line पर आगे पिछे हो रहा है ठीक है यह दो को नीचे जो मैंने green वाला वेबर्स लिखा हुआ है विल्कुल इसके सामने है ना आगे जाता है ना पिछे जाता है तो इसमें से क्या जाहर होता है कि wave के अंदर जो particles होते हैं वो अपनी mean line पर ही up and down vibrate करते रहते हैं यह disturbance के साथ आगे नहीं जाते आगे क्या जाता है आगे disturbance जाता है और वो disturbance अपने साथ momentum और energy को carry करता है पर जो particles होते हैं जो matter होता है जो mass होता है up and down vibrate करता रहता है तो इसी के साथ हमारा यह lecture खतम हुआ I hope आपने यह enjoy किया होगा मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए अल्